नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल व्रत त्योहार टोटके। मैं हूं आपके साथ rimjhimsharma. दोस्तों, अधिक मास का प्रारंभ हो गया है और अधिक मास को लेकर लोगों के मन में भ्रम की स्थिति बनी हुई रहती है कि इन दिनों में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। सबसे पहले आपको बता दूं, जो सबसे बड़ी बात होती है अधिक मास में कार्यों को करने को लेकर, अधिक मास में ऐसे काम जो किसी फल प्राप्ति की कामना से करने होते हैं वो वर्जित होते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में इस विषय से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी मैं आपको देने जा रही हूँ। वीडियो जरूर अंत तक देखिए, पसंद आए तो जरूर लाइक करें, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस साल अश्विन मास में अधिक मास लग रहा है। अधिक मास जैसा कि हम सभी जानते हैं बत्तीस महीने सोलह दिन और चार घटी के अंतर से आता है। इसे अधिक मास, मलमास, पुरुषोत्तम मास भी कहा जाता है। हर मास के अलग अलग देवता हैं। बारह महीनों में वरुण, सूर्य, भानु, तपन, चंड, रवि, गभस्ती, अर्यमा, हिरण्यरेता, दिवाकर, मित्र और विष्णु बारह मित्र होते हैं और अधिक मास इनसे अलग होता है। इस साल अधिक मास अठारह सितंबर से सोलह अक्टूबर तक है। तो आइए आपको विस्तार से बताते हैं कि अधिक मास में किन कामों को करना वर्जित माना गया है और किन कामों को आप कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं कि अधिक मास में किन कामों को करना वर्जित माना गया है। अधिक मास में दोस्तों कुएं की खुदाई, बावली, तालाब, नए बाग का निर्माण कार्य, पौधारोपण, इस तरह के कामों को मना बताया गया है। नए व्रतों को आप आरंभ नहीं कर सकते हैं, व्रतों का उद्यापन आप नहीं कर सकते हैं। अधिक मास में नवविवाहिता वधू का घर में प्रवेश भी मना किया गया है। दोस्तों, वैसे तो अधिक मास में दान किया जाता है, बहुत ही लाभ होता है, बहुत ही पुण्यकारी माना गया है, लेकिन कोई बड़ा दान हो, जैसे हम महादान कहते हैं, गौ दान, पृथ्वी दान, इन जैसे दानों को अधिक मास में नहीं करना चाहिए। किसी भी तरह की देव प्रतिष्ठा, आप चाहे घर में ही कोई नए भगवान लाना चाह रहे हो, फोटो मूर्ति किसी भी तरह के भगवान लाना चाह रहे हो, आप ना लाएं। आप ध्यान देंगे अधिक मास में किसी भी मंदिर में देव प्रतिष्ठा नहीं होती है। अगर आप दीक्षा लेना चाहते हैं तो अधिक मास में आपको ये काम रोकना होगा। आप अधिक मास के बाद किसी भी मंत्र की दीक्षा लें। कई मांगलिक कार्य संस्कारों की अगर हम बात करें तो यज्ञोपवीत संस्कार, विवाह और मुंडन से जुड़े हुए संस्कार, इन संस्कारों की अधिक मास में मनाही होती है। आप देवस्थल जा सकते हैं, लेकिन जिस देवस्थल पर आप पहले कभी नहीं गए वहां आपको नहीं जाना चाहिए। आप संन्यास का जीवन जीना चाहते हैं आगे और आपको संन्यास लेना है, दीक्षा लेनी है, आप ये भी कार्य अधिक मास में नहीं कर सकते।
किसी भी तरह का अभिषेक अधिक मास में वर्जित होता है। कहीं आपको पहली बार जाना हो, चाहे वो पहली बार आपको किसी प्रदेश में कार्य के सिलसिले से जाना हो, वो भी आपको अधिक मास में नहीं जाना चाहिए। कर्ण छेदन, कर्ण भेदन की जो आ, संस्कार होते हैं वो भी अधिक मास में नहीं करने चाहिए। अगर आप चातुर्मास के नए व्रतों को शुरू करना चाहते हैं तो वो भी आप अधिक मास में नहीं करेंगे। तो ये जो तमाम कार्य मैंने बताए हैं बड़े ही विस्तार के साथ कि अधिक मास में ये काम, जैसे ऊपर ऊपर की बहुत सारी जानकारी हमें होती है, लेकिन बहुत सारे ऐसे कार्य हैं जो हमें अधिक मास में शुरू नहीं करने चाहिए। खास तौर पर जो कार्य हम पहली बार कर रहे हैं वो नहीं करना चाहिए। अब आपको बता दें कि अधिक मास में किन कार्यों की करने की मनाही नहीं है। दोस्तों, मैंने आपको बताया कि इन कार्यों को आपको नहीं करना है, लेकिन इनके साथ लोगों के मन में भ्रम रहता है कि बहुत सारे कार्य, मतलब कुछ भी नहीं करना होता है अधिक मास में, तो ऐसी कोई बात नहीं है। अधिक मास में अगर आप चाहते हैं किसी जप का, मंत्रों के जप का अनुष्ठान करवाना भी, तो आप करवा सकते हैं। अधिक मास में किसी भी तरह के हवन की मनाही नहीं है। ग्रह ग्रहण संबंधी कोई आप कार्य करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। आप दान, जो भी दान आपको करना है वो अधिक मास में करें। माना जाता है दस गुना ज़्यादा पुण्य फलदायी होता है। पुत्र जन्म से जुड़े हुए जो भी कार्य हैं वो आप अधिक मास में कर सकते हैं। अगर किसी के घर में बच्चे का जन्म हो तो ऐसा नहीं है कि वो रुके रहेंगे। पुत्र जन्म के बाद जो भी कार्य करने होते हैं, जो भी कर्म करने होते हैं, वो आप अधिक मास में कर सकते हैं। आपको पिता का श्राद्ध करना है वो आप कर सकते हैं। अधिक मास में एक मन में ये भी कई महिलाओं की भ्रांतियां और मन में शंकाएं हैं कि गर्भ धारण नहीं करना चाहिए, तो अधिक मास में गर्भ धारण करने की भी कोई मनाही नहीं है। अधिक मास में आप गर्भ धारण कर सकते हैं। दोस्तों, अधिक मास को लेकर एक बहुत बड़ी बात जो है वो ये है कि अधिक मास में कुछ भी नया नहीं खरीदना चाहिए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहा गया है शास्त्रों में। शास्त्रों में इस बात का कहीं वर्णन नहीं है कि अधिक मास में नए कपड़े नहीं खरीदना चाहिए और पहनना चाहिए, आभूषण नहीं खरीदने चाहिए, नए फ्लैट, मकान, टीवी, घर से जुड़ी हुई जो तमाम चीज़ें हैं जैसे फ्रिज हो, ए सी हो, कूलर हो, नया वाहन हो, ये जो डेली उपयोग की वस्तुएं हैं, डेली उपयोग की चीज़ें हैं, इसको खरीदने की मनाही नहीं है। तो ये एक बड़ी शंका मन में लोगों के रहती है कि अधिक मास में नहीं खरीदना चाहिए, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अधिक मास में आप ये तमाम चीज़ें खरीद सकते हैं।
तो दोस्तों, अधिक मास में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए को लेकर जो संशय आपके मन में है, मैंने कोशिश की है इस वीडियो के माध्यम से आपके मन के उस संशय को, उस शंका को ख़त्म करने की। उम्मीद करती हूँ कि जो जानकारियाँ मैंने दी है वो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और आपके लिए उपयोगी साबित होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें। चैनल पर नए आए हैं तो इसी तरह की जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।